दुस्तों हो सकता है कि आपकी चैनल की जो एलैबसिलिटी करेटरिया होती है पूर अपने यूटूब चैनल को मोनेटाइज करने की बीचाएज कर तो उसके लिए कैसे कर सकते हैं तो apply का process बहुत easy है उसके लिए आप अपने YTA studio में आ जाईए और content वाले option से हटके सीधा earn वाले section पर जाईए और यहाँ थोरा से उपर जाएंगे तो apply now को option देखने को मिलेगा तो आपको apply now पर click कर देना है अब यह review based term उसब से पहला जो आपको दिखाएगा वो review based term होगा तो review based term पर आपको यहाँ पर देखें read these term carefully as these apply to your participation in the YouTube partner program तो यहाँ पर यह चीज़ दिखा रहा है तो review based term पर क्लिक कर देगे START पर click कर देँगे तो आपकी channel कर review किया जा जाएगा जिसमें आपके content को देखा जाएगा और आपका channel monetization के लिए capable है की नहीं इन चीजों को देखा जाएगा तो हम कर देते हैs start पर click कर देते हैं तो यहां पर start पर click करते हैं तो review based term की कुछ चीज़ें आपको यहां पर देखने को मिलेगी यह सारी चीज़े जो review की होती है उसी उप्स्क्रोल करके नीचे में यहां से होने लगता है यहां पर click होना लगा अब यानि कि यह review based term जो होता है आपके द्वारा review based term उसे आपने पुड़ा कर लिया एक होता है आप खुद अपने चैनल के बारे में सब कुछ review कर रहे हो और एक होता है YouTube कर रहा है तो थार्ड वाला होता है YouTube का फर्स्ट वाला जो आपका होता है वह आप कर लिए हो उस पर ठीक आ गया है sign up for adsense for YouTube यहां पर आपको देखने को मिल रहा है तो आप यहां पर अपना adsense भी create कर सकते हैं तो मैं start पर click कर देता हूं तो यहां पर देख सकते हैं do you have an existing adsense or adsense for YouTube account आपकी YouTube account के लिए को existing adsense account है कि नहीं यह पूछा जा रहा है आप से तो यहां पर मैं अपने तरीके से बोल सकते हो मेरे पास है एक adsense नहीं होगा तो no I need to create one आपको click करना होगा वहां पर आज जाकर आपको अपना सब कुछ नाम पता देना होगा मेरे पास है तो यहां पर मैं yes I have an existing adsense account पर click कर देते हैं और नीचे में है you are only allow one adsense or adsense for YouTube account per person because you have an existing adsense or or the adsense for YouTube account you should select the email address यह बोल रहा है you you are only allow one adsense for who एक adsense एक आही आदमी का बनता है अगर आप जदा adsense बनाना चाहते हैं तो आपको घर के उद्बां की सदस्यों के हिसाब से adsense बनाना होगा एक आदमी के लिए एक ही adsense होता है यह आपको बता रहा है description में तो यहां पर मेरे पास है एक adsense तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ यहां next कर देते हैं और उसके बाद हलका सवेट करते हैं तो यहां पर हमें बता रहा है कि किस email से आपका adsense है वो email यहां पर आपको बताना है तो जिस email से हमारा adsense है उस email को हम यहां पर use करेंगे उस email का पर क्लिक कर देंगे और उसके बाद योर चैनल यहां पर मेरे चैनल आ गया let's get you started इस तरीके से option देखने को मिल रहा है तो setup account पर क्लिक कर देते हैं और देन हमें कुछ नहीं करना यहां पर आगे redirect to YouTube आपको redirect to YouTube we are redirecting you to YouTube where you can continue your set and start using adsense यह adsense पर login हो चुक है और redirect यह आ चुक है हमारे YouTube पर और इस तरीके से जो यह हमारा second यहां पर फिर से मैं आर्ण वाले section पर आपको लेकर जाकत के दिखाता हूं तो यहां पर आपको हल एक email आता है उपर मैं आपको पहले इस email को मैं चेक कर लेता हूं यह जो email आया है तो यहां पर यह email आया है हमारे को और यह बोल रहा है the adsense for your YouTube account linked in to your YouTube channel channel was successfully changed all feature payment will be processed through this new account सारे payment जो होंगे वो new is new account से नए adsense account है उससे होंगे